हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मैं हूं Mansis और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आया हूं आज एक ऐसी वीडियो आपके लिए जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे PUBG के डिफरेंट डिफरेंट टाइप के Versions. पूरे दुनिया में अलग अलग टाइप के Versions हैं PUBG के, तो आज हम वही चीज़ चेक करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, अगर अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कीजिएगा, लेकिन कमेंट में ज़रूर लिखिएगा क्यों आपने डिसलाइक किया, और अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट करना है आपकी मर्जी है, आप कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आता है PUBG का ग्लोबल Version, जो कि मेन Version है PUBG का और पूरी दुनिया में सबसे हाईएस्ट डाउनलोडेड Version है ये PUBG के लिए। जितने भी esports tournaments होते हैं, जो बड़े बड़े प्ले ऑफ्स होते हैं ग्लोबल लेवल पे, पूरी दुनिया के लेवल पे, वहाँ पर सिर्फ ग्लोबल Version को ही यूज़ किया जाता है, लोकल Version यूज़ नहीं होता है। तो ये था पहला Version PUBG का ग्लोबल Version. सेकंड नंबर पे आता है हमारा कोरियन या जापानीज़ Version. ये वन ऑफ the सबसे पॉपुलर Version है अभी के लिए India में, क्योंकि इंडियन मतलब PUBG तो नॉर्मली जो था ग्लोबल Version वो बैन हो गया है, तो अभी हर कोई कोरियन Version या जापानीज़ Version डाउनलोड करके ही खेल रहा है। कोरियन Version या जापानीज़ Version जो PUBG का है वो PUBG company के हिसाब से सबसे लकी वाला आप समझ सकते हैं गेम है या पार्ट है उसका। इस गेम पे जो भी अपडेट्स, जो लेटेस्ट अपडेट्स आती है, सबसे पहले कोरियन Version वाले पे ही आती है, उसके बाद उसको जो है बाकी Versions पे इम्प्लीमेंट किया जाता है या यूज़ किया जाता है। प्लेयर्स को जब ये कोरियन Version खेलते हैं, जो भी प्लेयर्स रहते हैं, जैसे आपको पता है कि आपको गन्स का स्किन मिलता है, अलग अलग कॉस्ट्यूम्स मिलते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो सारे के सारे चीज़ें इसके अंदर पे आपको जल्दी मिल सकती हैं। जैसे कि आप कोई क्रेट वगैरह ओपन करते हैं कोई स्किन के लिए, तो यहाँ पर आपको अच्छा वाला स्किन या जो भी स्किन्स वगैरह मिलते हैं आपको, या कॉस्ट्यूम वगैरह वो, या फिर जैसे डांस वगैरह हो गया, वो सारा का सारा कुछ आपको कोरियन Version में जल्दी और ईजीली मिल जाएगा। और एक अच्छी चीज़ भी इस पर है कि इसमें बहुत अच्छे अच्छे तरह के कैरेक्टर्स और स्किल्स वगैरह और स्किन्स वगैरह सब कुछ मिलता है इस पर। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताया, लेकिन ये जिस टाइप के कमेंट्स मुझे मिले हैं इस टाइप के मत देना, कुछ और दे सकते हैं। ठीक है गाइस, चलो कंटिन्यू करते हैं हमारे वीडियो के साथ। वीडियो को कमेंट लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर देना भाई, ज़रूर कर देना। चलिए चलते हैं हमारे थर्ड नंबर Version के तरफ, जो कि प्रॉपर चाइनीज़ Version है। यहाँ तक कि चाइना में उसका नाम PUBG भी नहीं है, उसको बोला जाता है Game For Peace. ये चाइनीज़ Version है PUBG का, जो कि स्पेशली डिज़ाइन किया गया है चाइनीज़ प्लेयर्स के लिए। पता नहीं क्यों उसमें क्या डिफरेंस है मुझे समझ में नहीं आया, लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो एग्जैक्टली सेम है ग्लोबल Version की तरह, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। बस थोड़े बहुत चाइनीज़ ट्रेडिशन के बेस पे इस पर कुछ चेंजेस किए गए हैं। जैसे चाइनीज़ न्यू ईयर के टाइम पे इसमें स्पेशल टूर्नामेंट्स टाइप के होते हैं, स्पेशल सीजन्स आते हैं। जैसे India वाले में भी आपने देखा होगा स्पेशल टाइम पे जैसे जो जो फेस्टिवल्स होते हैं उस टाइप का चाइना में भी इस Version पे ऐसे अप्लीकेबल होता है। नेक्स्ट जो कंट्री है जिनका खुद का PUBG version है वो है वियतनाम। वियतनाम का भी अलग सा एक PUBG है, वहाँ पर वो नॉर्मल PUBG use नहीं करते हैं और वो स्पेशली वियतनामीज़ ये के लिए ही बनाया गया है, प्लेयर्स के लिए। लेकिन ये Version जो है आपको सिर्फ और सिर्फ एशियन countries में मिलेगा, मतलब एशिया यानी जैसे India, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये countries में ये Version आप डाउनलोड कर सकते हैं। और बाकी जैसे मैंने Game For Peace बताया था, ये Version को आप कहीं दूसरी जगह पे डाउनलोड नहीं कर पाएंगे, सिर्फ चाइना में डायरेक्टली अवेलेबल होता है। अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो अलग अलग लोग वेबसाइट्स पे इसके APK available होते हैं, लेकिन शायद वो अच्छे से काम ना करें। तो आखिरी में जो हमारा कंट्री है जिसका खुद का PUBG का अपना Version है वो है ताइवान। ये स्पेशली ताइवान गेमर्स के लिए बनाया गया है। शायद वहाँ पर उनकी जो कम्युनिटी है या जो हब है वो बहुत पॉपुलर है, तो उनके लिए स्पेशल बनाया गया है। ये ग्लोबल Version से कुछ डिफरेंट नहीं है, एग्जैक्टली सेम ही है, बस ताइवानीज़ लैंग्वेज में थोड़ा बहुत और जो उनकी कल्चर है उसके बेसिस पे कुछ एक्स्ट्रा स्किन्स एंड मॉडिफिकेशंस वगैरह हैं उस पर। और फाइनली अगर India में PUBG unban हो जाता है तो ये लिस्ट पे India 6th number पे आ जाएगा, जहाँ पर कि उसका अपना खुद का PUBG available हो जाएगा। तो होप करते हैं गाइस कि PUBG जो है India में जल्द से जल्द अनबैन हो जाए, और अनबैन होने के साथ साथ ऐसा भी रहे कि हमारी जो डेटा सिक्योरिटी की जो इश्यूज़ है जिसकी वजह से वो बैन हुआ था उस पर भी कोई प्रॉब्लम ना आए। तो चलिए गाइस आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you. और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं हर रोज़ इस तरह के अलग अलग टाइप के गेमिंग के न्यूज़ लाते रहूँगा, चाहे वो PUBG हो, फ्री फायर हो या फौजी हो या कुछ भी हो। ठीक है गाइस, thank you. आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं।